हेलो दोस्तों, जान है तो जहान है। आपका स्वागत है Avyud academy द्वारा शुरू किए गए वीडियो सीरीज जो कि Coronavirus पे है उसमें। यह उसी सीरीज का एक नया वीडियो है और हम इसमें बात करने जा रहे हैं कि Coronavirus से इन्फेक्टेड लोगों को अपना परीक्षण कहाँ और कैसे कराना चाहिए। तो बस आप बने रहें हमारे साथ अंत तक इस वीडियो के। और हमने अपने इस सीरीज़ के तमाम जो वीडियो बनाए हैं उनके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उसे क्लिक करके ज़रूर देखें और लाभ उठाएं। तो चलो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि किन्हें अपना परीक्षण कराना चाहिए जो कि जिन्हें ये लगता है कि उन्हें कोविड-19 की बीमारी है। तो दोस्तों, यदि आपको कोई भी लक्षण है जो कि कोविड-19 से रिलेटेड है, जैसे कि आपको खांसी है, बुखार है या सांस लेने में कठिनाई हो रही है, अगर आपको ये लक्षण हैं तो, या फिर आप किसी ऐसे देश से घूमकर लौटे हैं जहां कोविड-19 से वो देश प्रभावित रहा है, या आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आए हैं जिसकी प्रयोगशाला से पुष्टि हो चुकी है कि उसको कोविड-19 की इन्फेक्शन है या वो कोविड-19 से पीड़ित है, तो आपको सबसे पहले घबराने की आवश्यकता नहीं है। तुरंत राज्य हेल्पलाइन या भारत सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के दूरभाष संख्या पर कॉल करें, जो कि 24x7 हेल्पलाइन है, यानी 011-23978046 और मुफ्त सेवा नंबर 1075 पे, और इसकी जानकारी दें और उन्हीं की सलाह से आप अपना जांच करवाएं, क्योंकि जो भी आपकी कोविड-19 से जांच होनी है वो प्रयोगशाला भारत सरकार द्वारा अनुमोदित होनी चाहिए और ऐसी प्रयोगशालाओं को भारत सरकार ने परीक्षण के लिए अनुमोदित किया है। तो आप उन्हीं जगहों से अपना जो परीक्षण है यानी जांच है करवाएं, ताकि आपको सटीक जानकारी मिल सके कि आपको कोविड-19 की बीमारी हुई है या नहीं है। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारे वीडियो की ये जानकारी समझ में आ गई है। तो प्लीज़ आप हमें लाइक करना और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारा लेटेस्ट वीडियो मिल सके।